एसएससी सीजीएल का एग्जाम अगर आप क्रैक करते हो और अच्छी स्कोर करते हैं ना अगर आप, तो आप बनते हैं इंस्पेक्टर। लेकिन ये इंस्पेक्टर बनने का सपना आप तभी पूरा कर सकते हैं जब आप जो है वो जब भी प्रैक्टिस करें तो प्रैक्टिस हमेशा एक गाइडेड प्रैक्टिस होनी चाहिए, यानी क्वेश्चन का लेवल क्या है इससे ज्यादा जरूरी इस बात को लेके आप ध्यान देते हैं कि उस एक क्वेश्चन से सीखने की बातें कई सारी हों जिनका इस्तेमाल आप जो है वो अगले सेट में भी कर सके या किसी अगले क्वेश्चन में भी कर सके। तो जब भी कभी भी आप प्रैक्टिस करते हैं एसएससी सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस या स्टेनो के एग्जाम के लिए आप प्रैक्टिस करते हैं तो ये बड़ा जरूरी होता है कि आप जो है वो ये ध्यान रखें कि हर एक एक क्वेश्चन में डीप डिगिंग करनी है, यानी एक क्वेश्चन के अंदर में काफी डीप तक जाना है ताकि उसमें आने वाले कॉन्सेप्ट्स, उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स का इस्तेमाल आप अगले सारे क्वेश्चन में कर सके। तो आज कुछ इसी तरह की क्लास जो है वो हम लोग करने वाले हैं। आज देखने वाले हम लोग 20 ऐसे एमसीक्यूज यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कि स्पॉटिंग एरर से रिलेटेड है, है ना। और साथ ही साथ उन सारे क्वेश्चन में डीप डिगिंग करके हम लोग ऐसे कॉन्सेप्ट्स देखने वाले हैं जो आगे फर्दर आपकी प्रैक्टिस के लिए और आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होगा। तो आज का जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है, the teacher asked that the students do their homework every day. अब प्रॉब्लम यह है कि आप चाहें तो इस क्वेश्चन में सीधे सीधे भी एरर निकाल सकते थे और आप ये कह सकते थे कि इस क्वेश्चन में बहुत सिंपल सा मिस्टेक है कि जब यहां पे आस्क का यूज हुआ तो इसके साथ आप दैट का यूज नहीं कर सकते। आप ये बात सीधे सीधे भी कह सकते थे, लेकिन अगर आप ये एरर करते और कहते कि चलो ये तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, बड़ा इजी है और इस क्वेश्चन में हमने बस इतना कर दिया कि आस्क के साथ आप दैट नहीं लगाते, ये रॉन्ग होता है। लेकिन देखो इसमें कितनी बातें आप सीख सकते हैं। अगर किसी सेंटेंस में आस्क लगा हो या फिर इंक्वायर लगा हो, ये दोनों के साथ आपने सच कहा दैट का यूज नहीं करते, आप या तो if use करते हो या तो आप वेदर यूज करते हो और या तो आप कोई भी और डब्ल्यू एच वर्ड अपने नीड के अकॉर्डिंग आप यूज कर सकते हो, बट आप दैट का यूज नहीं कर सकते। एक तो बात आप इसमें यह सीख सकते हैं। दूसरी बात, अगर मान लीजिए कि आस्क या इंक्वायर के जगह पे अगर सेड टू का यूज होता है तब उस सिचुएशन में, या टोल्ड का यूज होता है तब आप उस सिचुएशन में आगे चल के दैट का यूज कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, यहां से एक और बात मैं आपको सिखा देता हूं, वो भी जरा समझ लेना ध्यान से। तीसरा यह भी मिस्टेक आपके एग्जाम में आ सकता है कि किसी सेंटेंस में कोई एक डब्ल्यू एच वर्ड दिया गया हो, जैसे कि मान लीजिए हु दिया गया या फिर विच दिया गया और उसके पहले दैट का यूज कर लिया गया, है ना। अब इस क्वेश्चन में दैट भी एक रिलेटिव प्रोनाउन का काम कर रहा है और ये डब्ल्यू एच वर्ड भी एक रिलेटिव प्रोनाउन का काम कर रहा है, तब आप ये कह सकते हैं कि एक डब्ल्यू एच वर्ड के पहले दैट का यूज कहीं से भी सही नहीं है। तो ये तीनों तरह के आपके एग्जामिनेशन में मिस्टेक दिए जा सकते हैं, इसलिए बड़े ध्यान से याद रखना एक तो आप सेड टू या टोल्ड के बाद आप दैट का यूज कर सकते हो। दूसरी बात, आस्क और इंक्वायर के केस में आप दैट नहीं लगा सकते, आप या तो इफ लगाएंगे या तो आप वेदर लगाएंगे और या तो आप कोई और डब्ल्यू एच वर्ड लगाएंगे। और तीसरी बात कि एक डब्ल्यू एच वर्ड अगर एक रिलेटिव प्रोनाउन का काम कर रहा है तो फिर आप उसके पहले दैट का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि दैट भी एक रिलेटिव प्रोनाउन है। तो ये तीन बातें आपने एक क्वेश्चन से सीखी है। अब तीनों में से कोई भी एक कॉन्सेप्ट जो है वो आपके एग्जाम में पकड़ा जाएगा और उस पर एक क्वेश्चन आपका रहेगा। तो इसलिए कहा जाता है कि जब भी आप कोई क्वेश्चन बनाए तो उसमें डीप डिगिंग जरूर करें। चलो ये तो बात हो गई क्वेश्चन नंबर वन की। उसके बाद अगर आप ध्यान देंगे तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें ये लिखा गया कि she did not went. देखिए ये एक छोटा सा एरर है, लेकिन एग्जामिनेशन में कई बार इसके ऊपर क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। अब इसमें एक सिंपल सी स्ट्रेटेजी ध्यान रखिएगा, आपके चैप्टर वर्ब से कई तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। हल्के क्वेश्चन भी होते हैं और बहुत टफ क्वेश्चन और मॉडरेटेड क्वेश्चन भी होता है। लेकिन अगर बात करें सबसे बेसिक क्वेश्चन की, जो आप एक वर्ब में मिस्टेक कर सकते हैं, वो ये होता है कि अलग-अलग हेल्पिंग वर्ब के अकॉर्डिंग जो है वो मेन वर्ब को चूज करना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मान लीजिए कि किसी सेंटेंस में आपने डू का या फिर डज का या अगर आपने यूज किया डिड का, तो आप इसके साथ हमेशा मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। और अगर आप यूज कर रहे हो हैव का या फिर यूज कर रहे हो हैज का या हैड का, तो आप इसके बाद हमेशा मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे। वहीं अगर आपने कैन यूज किया, could use किया, अगर आप मे का यूज कर रहे हो, माइट का यूज कर रहे हो, शैल का यूज कर रहे हो आप, विल का यूज कर रहे हो आप, या आपने यूज किया है, या आप यूज कर रहे हो वुड का, या फिर आप यूज कर रहे हो किसी भी तरह के मॉडल्स का अगर आप यूज कर रहे हो, तो उस सिचुएशन में इनके साथ आप मेन वर्ब का हमेशा फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। वहीं अगर आपके पास चार मार्जिनल हेल्पिंग वर्ब्स हैं, जैसे डेयर है, नीड है, यूज्ड है और आउट है, तो इन सब के साथ आपको ध्यान रखना है कि हमेशा टू प्लस एम बी वन का यूज आप करते हो। तो ये, ये जो टेबल है, सबसे पहले तो मिस्टेक इसी से दिया जाता है, तो इसका आप लोग पूरी तरीके से ख्याल रखिएगा। एग्जाम में इसका एक क्वेश्चन रहता ही रहता है, आप ये लगभग मान के चलिए। अब यहां भी वही चीज हुई, यहां पे यूज किया गया डिड का और डिड के साथ यूज किया गया वेंट का, जो कि मेन वर्ब का सेकंड फॉर्म है, और ये पूरी तरीके से रॉन्ग है। पार्ट नंबर बी आपका आंसर है। अब अगर देखें तो डिड के साथ एम बी वन यानी गो का यूज होना चाहिए और तब आपका स्टेटमेंट जो है वो राइट होगा। तो ये जो आप टेबल देख रहे हैं ये एक बेसिक टेबल है और इसका ख्याल अगर आप रखेंगे तभी आप आगे वर्ब के किसी डिफिकल्ट क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। ये वर्ब की जान है, आप यूं ही समझ लीजिए। जो मैंने कहा है ये सच है, ये सत्य है। और अगर आपको अपने बड़े सपने पूरे करने हैं तो जाहिर सी बात है कि कम से कम ये छोटी-छोटी सी चीजें तो आपको याद रहनी चाहिए। ओके, अब अगर मान ले कि अगर मैं बात करूं थर्ड क्वेश्चन की, देखिए ये तीसरा क्वेश्चन है तो बहुत आसान, लेकिन इसे सॉल्व करने के लिए आपको कुछ खास कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ेगी और उससे भी बड़ी बात यह कि इन कॉन्सेप्ट्स के पीछे की कहानी भी आपको देखनी पड़ेगी। अब देखिए होता क्या है, इस क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो लिखा गया the company is facing many difficulties. देखिए अब ये जो मैं अभी बताने वाला हूं ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और इसको देखिएगा भी ध्यान से। मान लो कि किसी सेंटेंस में आपने ईच ऑफ या फिर आपने यूज किया either of, neither of, one of, the number of. आज समझ लो जो अभी कॉन्सेप्ट आप सीखने जा रहे हैं इसके बाद आपका एटलीस्ट वन क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में एकदम पक्का आपको पकड़ में आना है। तो अगर आपने each of, either of, neither of, one of, the number of, या फिर आप यूज करते हैं मोस्ट ऑफ का, या फिर अगर आप यूज करते हैं एनी ऑफ का, ठीक है, या फिर अगर आप यूज करते हो मेनी। एक और केस होता है कि आप मेनी के साथ अ या एन का यूज करते हैं। यह भी हो सकता है कि आप अ नंबर ऑफ का यूज करें, बोथ का यूज करो आप, ऑल का यूज करो आप, वेरियस का यूज करें, ठीक है, या डिफरेंट का यूज करें आप। इनमें से किसी भी एक वर्ड का यूज अगर आप करते हैं, एनी का यूज करते हो आप, ईच का यूज करते हो आप, या फिर आप यूज करते हो एवरी का, ओके। इनमें से कोई भी एक वर्ड अगर किसी भी क्वेश्चन में अगर आप यूज करते हो, ये सब के पीछे अलग-अलग कहानी चलती है, अलग-अलग स्टोरी चलती है, और आपको ये पूरी तरीके से ख्याल रखना होगा कि इनके साथ नाउन कैसा लेते हैं और इनके साथ वर्ब कैसा लेते हैं, क्योंकि इसमें एक क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में गारंटेड आता है। और अगर आप ऐसे जो भी एग्जाम जैसा सीजीएल हो गए, सीएचएसएल हो गए, एमटीएस हो गया, स्टेनो हो गया, अगर ये सब क्रैक करना है तो इसका ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। अब देखिए एक छोटी सी बात मैं बता रहा हूं। सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि इन सब के साथ अगर आपको नाउन यूज करना हो तो नाउन हमेशा प्लूरल यूज करेंगे। याद रखना इन सब के साथ, सब के साथ नाउन हमेशा आप प्लूरल यूज करते हो। जितने भी वर्ड्स आप देख रहे हैं इन सब के साथ आप नाउन प्लूरल यूज करते हैं। एक तो इसका आपको ख्याल रखना है, है ना। मेनी है तो मेनी के बाद भी नाउन यूज करते हैं प्लूरल। इसी कारण से जो ये आप वर्ड देख रहे हैं मेनी, इसके बाद वर्ड डिफिकल्टी नहीं बल्कि डिफिकल्टी का प्लूरल फॉर्म डिफिकल्टीज ये आप यूज करेंगे, यानी कि part number, sorry part number C आपका जो है वो क्या होगा, आंसर होगा। ये पार्ट्स जो है वो पहले ही रख दिए गए हैं, ओके। चलिए उसी तरीके से मेनी के बाद अगर अ एन लग जाए तो ये एक्सेप्शन लेता है और नाउन सिंगुलर रखता है। अ नंबर ऑफ के बाद नाउन प्लूरल, बोथ के साथ नाउन प्लूरल, ऑल के साथ भी नाउन प्लूरल, वेरियस के साथ भी नाउन प्लूरल, डिफरेंट के साथ भी नाउन प्लूरल, और एनी हो या ईच हो, इन दोनों के बाद नाउन जो है वो आप सिंगुलर रखते हैं। एवरी के साथ भी आप नाउन को सिंगुलर रखते हैं। लेकिन कहानी इस यहां तक नहीं है, कहानी इसके बाद की है, ओके। और वो चीज सीखने वाली बात है। देखिए आपके एग्जामिनेशन में क्या होगा, जैसे ही स्टैंडर्ड बढ़ेगा, जैसे एमटीएस में तो हो सकता है कि इसी तरह के क्वेश्चन पूछ दे कि ईच ऑफ के बाद का नाउन सिंगुलर रख दे, जबकि होता कैसा है प्लूरल।
लेकिन अगर आप सीजीएल का एग्जाम देंगे, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम देंगे, तो कहानी एक कदम और ऊपर जाएगी। और वो क्या होता है कि इनके बाद के वर्ब जो होते हैं वो इस तरीके से काम करते हैं, जैसे ईच ऑफ है तो इसके अकॉर्डिंग ईच यानी प्रत्येक एक के अकॉर्डिंग वर्ब सिंगुलर होगा। उसी तरीके से ईदर ऑफ के साथ भी वर्ब सिंगुलर, नीदर ऑफ के साथ भी वर्ब सिंगुलर, वन ऑफ के साथ भी verb singular, the number of के साथ भी वर्ब सिंगुलर। लेकिन अगर मोस्ट ऑफ आया तो वर्ब प्लूरल, एनी ऑफ आया तो वर्ब सिंगुलर। उसी तरीके से एवरी के साथ वर्ब आपका सिंगुलर होगा, मेनी के साथ आपका वर्ब प्लूरल होगा, मेनी के साथ अगर अ एन का यूज किया तो वर्ब सिंगुलर होगा, अ नंबर ऑफ के साथ वर्ब प्लूरल, उसी तरीके से बोथ के साथ भी वर्ब प्लूरल, ऑल के साथ भी वर्ब प्लूरल, वेरियस के साथ भी वर्ब प्लूरल, डिफरेंट के साथ भी वर्ब प्लूरल, एनी और ईच अगर है तो वर्ब आपका सिंगुलर आना चाहिए, इनके साथ वर्ब सिंगुलर आना चाहिए। तो ये प्रॉपर लिस्टिंग होती है और इस लिस्टिंग का आपको जो है वो ख्याल रखना पड़ेगा। अगर आप ये टेबल फॉलो करते हैं तो निश्चित तौर पे आपका काम जो है वो हो जाएगा। और ये तो मैं एकदम गारंटी के साथ कहता हूं कि मिनिमम वन क्वेश्चन आप इसके थ्रू हिट करने वाले हैं। तो ये जो आप है इसकी आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो एग्जामिनेशन में गागर में सागर का काम करेगा और you can hit many birds with one stone, यानी एक तीर से आप कई निशाने लगा सकते हैं, इस बात की एकदम गारंटी है। ओके, इसके बाद अगर हम लोग बात करें, यहां पे तो आपने देखा कि मेनी के बाद डिफिकल्टी नहीं डिफिकल्टीज, क्योंकि नाउन हमारा कैसा होना चाहिए, प्लूरल। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। इसमें यह लिखा गया my brother has been working in this company since five years. देखिए सिंस और फॉर, सिंस और फॉर, ये दोनों का डिफरेंस क्या होता है? सिंस का यूज करते हैं आप पॉइंट ऑफ टाइम को बताने के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम जब समय का निर्धारण हो सकता है, और एक आप एकदम एग्जैक्ट टाइम की बात करते हैं तो आप सिंस का यूज करते हैं। वहीं फॉर की बात करें तो इसका यूज होता है पीरियड ऑफ टाइम की के लिए, ठीक है। तो यहां पे जो आप पांच साल देख रहे हैं इसमें यह पता नहीं चल पा रहा कि एग्जैक्टली किस समय से इसकी शुरुआत हो रही है, है ना। ये 2016 से शुरू हो रहा है या 2018 से शुरू हो रहा है, ये इस बात का पता नहीं है। तो केवल पांच साल बोलेंगे तो ये एक पीरियड है, ये एक ड्यूरेशन है, और इसके लिए सिंस नहीं आप यूज करते हैं फॉर का। लेकिन कहानी दो कदम आगे जाती है, है ना। एग्जामिनेशन में अगर आप देखें तो देखेंगे तो लेवल ऑफ डिफिकल्टी इससे एक कदम और आगे होगा, ठीक है। और वो क्या है उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। अगर किसी सेंटेंस में लास्ट का या पास्ट का यूज हुआ हो, है ना, तो आप रिमेंबर रखना इसके पहले आप सिंस का यूज करते हैं। लेकिन अगर लास्ट का या पास्ट का यूज तो हुआ, लेकिन इसके पहले अगर द लगा देंगे तो फिर आप सिंस नहीं यूज करेंगे फॉर का। यानी सीधी सी बात है कि अगर मैं लिख दूं सिंस और सिंस के बाद अगर मैं लिख दूं फाइव ईयर्स, तो सॉरी सिंस लास्ट फाइव ईयर्स आप ऐसा लिखते हैं, और अगर आपने लिख दिया द लास्ट फाइव ईयर्स, अगर आप ये लिख देते हो तो उस सिचुएशन में आपको सिंस नहीं यूज करना पड़ेगा फॉर का। यानी सारी बातें जो है वो लास्ट और पास्ट के केस में इंपॉर्टेंस जो आती है वो द की आती है, और द अगर आता है तो रिमेंबर रखना कि आप सिंस नहीं यूज करते हैं फॉर का। तो ये एकदम क्लैरिटी दिमाग में रखिएगा, यहां पे सिंस नहीं फॉर होना चाहिए, क्योंकि ये बात कर रहा है पीरियड ऑफ टाइम के बारे में। ओके, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है he is the tallest among all his siblings. अब यहां पे दो बातें सिखाता हूं मैं। देखो यहां पे अमंग का यूज हुआ है और जिस सेंटेंस में अमंग का या फिर मोर देन टू, जैसे कि of the three, of the four, of the five to infinite का यूज होता है, उसमें जो भी एडजेक्टिव आएगा यानी क्वालिटी शो करने वाला जो भी वर्ड आएगा, ये आप दिमाग में रखना कि वो वर्ड जो है वो हमेशा सुपरलेटिव डिग्री का होगा, ऑलवेज सुपरलेटिव डिग्री का होगा और इसके पहले आप हमेशा द भी लगाओगे। तो एक तो ये कॉन्सेप्ट होता है। तो यहां पे जब अमंग का यूज हुआ तो अमंग का यूज होने पे डिग्री सुपरलेटिव आएगी और टॉल का जो सुपरलेटिव होता है वो होता है टॉलेस्ट, और इसने यूज किया भी है, इसका मतलब ये बिल्कुल करेक्ट है, इसका आंसर होगा नो एरर। ठीक है, अगर देखें तो इसका आंसर होगा नो एरर। एक और बात मैं आपको बता दूं, आप ध्यान से समझना मेरी बात, अगर किसी सेंटेंस में बिटवीन का यूज हुआ हो या फिर अगर आपने यूज किया ऑफ द थ्री का, सॉरी अगर आपने यूज किया ऑफ द टू का, तो उस केस में जो डिग्री आती है वो कंपैरेटिव और उसके पहले हमेशा क्या लगता है द। तो इसमें डबल मिस्टेक एग्जामिनेशन में दे सकता है। एक तो वो मिस्टेक देगा किस चीज का कि अगर बिटवीन या ऑफ द टू है तो उसमें डिग्री तो कंपैरेटिव आएगा और साथ में द भी लगेगा। तो एक तो मिस्टेक देगा कि द लगा के नहीं देगा, और दूसरा कि बिटवीन और ऑफ द टू के केस में कंपैरेटिव डिग्री ना लेके वो पॉजिटिव या सुपरलेटिव डिग्री अगर लेता है तो ये भी स्टेटमेंट को रॉन्ग कर जाएगा। तो ये दोनों तरह के मिस्टेक एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। इस एक कॉन्सेप्ट पे, इस एक, ये एक क्वेश्चन जो है वो आपको ये सिखा के जा रहा है कि तीन तरह के और नए क्वेश्चन इसमें बनाए जा सकते हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, इसको जानने के बाद हम लोग अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। और इसमें क्या होता है, the boy asked his teacher if can he. सारा गेम जो है वो यहीं पे खराब हो रहा है। दरअसल होता क्या है, कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे कि इफ हो गया या until, unless, in case, as soon as, when, while, ये जितने भी वर्ड्स आप देख रहे हो ये सारे के सारे एडवर्ब्स के बाद आप सब्जेक्ट पहले लेते हो और हेल्पिंग वर्ब बाद में। ठीक है, एक ये चीज दिमाग में रखिएगा। जैसे कि यहां पे इफ का यूज हुआ तो हेल्पिंग वर्ब पहले और सब्जेक्ट बाद में नहीं, बल्कि पहले आपका सब्जेक्ट और बाद में हेल्पिंग वर्ब यानी ही कैन का यूज होना चाहिए था। एक तो ये बात है। दूसरी बात, इसका एक्सेप्शन है, अगर किसी सेंटेंस में हार्डली का या अगर आपने स्कार्सली का या फिर अगर आप यूज कर रहे हैं नो सुनर का, तब इस सिचुएशन में हेल्पिंग वर्ब का यूज पहले और सब्जेक्ट का यूज जो है वो बाद में होगा। इसका आपको ख्याल रखना है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर लिखा गया है कहीं पे हार्डली और हार्डली के बाद अगर लिखा गया I had, तो ऐसा लिखना पूरी तरीके से रॉन्ग होगा। ये लिखना पड़ेगा हार्डली और हेल्पिंग वर्ब पहले यानी कि हैड और तब सब्जेक्ट यानी कि आई। अगर आप ऐसा लिखोगे तो आपका स्टेटमेंट जो है वो राइट होगा। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट भी काफी तगड़ा होता है, ध्यान देके इसको देखिएगा। ठीक है, आप इसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट होता है।
उसके बाद अगर हम लोग चले क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। The students were allowed to bring their books into the exam hall. देखिए कितना सही सेंटेंस है ये। सबसे पहले तो स्टूडेंट्स यानी कि सब्जेक्ट जो आपका है वो प्लूरल लिया गया, तो इसके साथ वर्ब भी प्लूरल लेगा, यानी ये पार्ट बिल्कुल सही है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं है। अच्छा, वर्ब के साथ आप मेन वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज पैसिव वॉइस में करते हैं तो ये भी सही है। अलाउड के साथ टू प्लस एम वी वन यानी फुल इन्फिनेटिव का यूज होता है तो ये भी सही है। स्टूडेंट्स के लिए देयर का यूज हो सकता है क्योंकि जब स्टूडेंट्स प्लूरल है तो इसके लिए एंटीसीडेंट प्रोनाउन भी हमेशा कैसा होगा, प्लूरल होगा, यह भी बिल्कुल करेक्ट है। और एक से ज्यादा स्टूडेंट्स एक से ज्यादा बुक्स, ये भी सही है। और कहां नहीं ला सकते तो सॉरी कहां ला सकते हैं तो इनटू द एग्जाम हॉल, यानी एग्जाम हॉल के अंदर वो किताबें लेके जा सकते हैं। तो इसमें किसी भी तरीके का कोई भी मिस्टेक नहीं है, इसका भी आंसर होगा ई यानी कि नो एरर। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, question number eight. Okay, she has not been feeling well since a week now. देखिए सारी प्रॉब्लम जो है ना यहीं पे है। मैंने इसके पहले ही आपको बता दिया था कि ये जो यूज कर रहा है सिंस अ वीक, तो ये जो अ वीक देख रहे हैं ये पॉइंट ऑफ टाइम को तो एग्जैक्ट टाइम को तो बता नहीं रहा, ये तो कोई भी एक सप्ताह हो सकता है। तब उस सिचुएशन में आप इसे कहेंगे पीरियड ऑफ टाइम, और पीरियड ऑफ टाइम के लिए आपको पता होना चाहिए कि आप इसके लिए सिंस नहीं यूज करते हैं फॉर का, यानी कि आप अगर देखें तो पार्ट नंबर सी आपका जो है वो आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है ना, इतने आसान क्वेश्चन है, लेकिन लेकिन उसके उसके अंदर की जो कहानी है ना, वो कहानी बड़ी पुरानी, लेकिन आज भी है उसमें जवानी। मतलब आज भी वो उतना ही इंपॉर्टेंट है, उतना ही खिला हुआ है, आज भी उसके क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। और उससे भी बड़ी बात यह मैं बता रहा हूं कि भैया सीधी सी बात है कि जब भी कोई क्वेश्चन करो तो इतना उसमें डीप डिगिंग करवाओ अपने टीचर से कि तुम्हारा पास्ट का सारा कॉन्सेप्ट या तो तुमको याद आ जाए और या तो कम से कम ये बातें हो जाए कि जो भूल रहे हो आप उनका इस्तेमाल आप फिर से कर सके। ठीक है, चलिए question number nine, my sister and me, सारी गलती यही हो गई। देखिए केसेस जो होते हैं हमारे वो थ्री टाइप्स के होते हैं, subjective case, objective case, possessive case. ठीक है, और सब्जेक्ट यहां पे दो है, ये सब्जेक्ट नंबर वन और ये सब्जेक्ट नंबर टू, और ये दोनों का दोनों काम कर रहा है are going to the park, यानी कि पार्क में जाने का, राइट। तो जब यहां पे टू सब्जेक्ट्स वी हैव, तो उस सिचुएशन में क्या करना है कि आपको इसे भी रखना पड़ेगा सब्जेक्टिव केस में, यानी मी नहीं, आपको लिखना पड़ेगा आई, क्योंकि आई सब्जेक्टिव केस और मी कौन सा केस होता है, ऑब्जेक्टिव, यानी पार्ट नंबर बी आपका आंसर है। लेकिन यहां पे मैं आपको एक चीज सिखा देता हूं जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, और वो कॉन्सेप्ट होता है कि अगर किसी सेंटेंस में आपको एक पजेसिव केस दिखता है, ठीक है, अगर आपको एक पजेसिव केस का नाउन या प्रोनाउन दिखता है, तब उस सिचुएशन में आप इसके बाद जो भी वर्ब लेना वो हमेशा जेरंड फॉर्म का लेना। फॉर एग्जाम्पल जैसे जया है तो जया एक नाउन है, इसका पजेसिव केस कैसे बनेगा, एपोस्ट्रोफी एस लगा के। यहां इसके बाद अगर कोई वर्ब है तो ये चला जाएगा जेरंड में, यानी इसमें हमेशा क्या लगेगा, आईएनजी।
ठीक है, अपोजिट यानी वाइस वर्सा में देखा जाए तो आप ये भी कह सकते हैं, आप ये भी ध्यान रखना कि अगर एक जेरंड का यूज हुआ है, जैसे कि वॉकिंग का यूज हुआ है, तो इसके पहले अगर मैं लिख दूँ लीडर, अगर मैं लिख दूँ लीडर, ओके, क्या लिख दूँ मैं, लीडर, तो जाहिर सी बात है कि एक जेरंड के पहले जो भी नाउन आएगा वो हमेशा पजेसिव केस में होगा, यानी लीडर नहीं, इसमें क्या लग जाना चाहिए, एपोस्ट्रोफी एस। लेकिन अगर आप एक नेता के चलने के बारे में बात नहीं कर रहे, आप एक से ज्यादा नेता के च-, बारे, के चलने के बारे में अगर आप बात कर रहे हैं, तो इसी चीज को ऐसे लिखा जाएगा, लीडर्स, यानी पहले प्लूरल बनाया जाएगा और केवल इसमें एपोस्ट्रोफी लगाया जाएगा, पूरा का पूरा कंप्लीट एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाया जाएगा। इसका भी आप लोग ख्याल रखिएगा, इसका भी मिस्टेक एग्जाम में करा देता है, ठीक है। वो लिख देगा कैसे, ऐसे लिख देगा लीडर्स और फिर एपोस्ट्रोफी एस लेके और वॉकिंग कर देगा। तो अगर इस तरह का काम करता है तो स्टेटमेंट राइट नहीं, क्या होगा, रॉन्ग होगा। तो ये सीखने वाली बात होती है और इसका पूरी तरीके से ख्याल रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 10 में चलते हैं। The police arrested the suspect who was stolen the car. देखिए कितनी बड़ी मिस्टेक है। पुलिस, यहां एक्टिव और पैसिव का मिस्टेक हो रहा है, एक्टिव और पैसिव का मिस्टेक हो रहा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। क्या मिस्टेक है? The police arrested the suspect who was stolen the car. उस सस्पेक्ट को पुलिस ने अरेस्ट किया जिसने इस कार को क्या कर दिया था, इस कार की क्या कर ली थी, चोरी कर ली थी, ठीक है। तो इसको लिखना चाहिए था क्या, एक तो ये एक्टिव वॉइस में होना चाहिए, है ना, तो इसको who was stolen नहीं, इसे लिखना चाहिए था हु और उसके साथ लिखना चाहिए था स्टोल द कार, ये लिखना चाहिए था, ये ज्यादा बेटर होगा। लेकिन अगर we three का ही यूज करना था, अगर we three का ही यूज करना था तो वॉज नहीं हैड लगाना चाहिए था, क्योंकि यहां पे अरेस्टेड है जो कि सिंपल पास्ट है, और जब पास्ट में वो अरेस्ट ही हो रहा है तो इसके पहले जो कार गुम हुई होगी वो आपका इसके भी पहले यानी पास्ट के भी पास्ट में हुई होगी, और पास्ट का पास्ट पास्ट परफेक्ट कहलाता है। और इस कारण से वॉज के जगह पे आप हैड का यूज करते और इस सेंटेंस को एक्टिव वॉइस में रखते तो ये बेटर होता, यानी आप वॉज के जगह पे हैड लगाएँगे। पार्ट नंबर सी आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 की ओर चलते हैं। देखिए इसमें क्या है, I have been lived in the city. देखिए इसमें फॉर का यूज है, और जिस सेंटेंस में आप फॉर का या सिंस का यूज करते हो उसमें जो टेंस चलता है वो परफेक्ट कंटिन्यूअस का चलता है। रिमेंबर रखना, उसमें जो टेंस चलेगा वो परफेक्ट कंटिन्यूअस का चलेगा। तो यहां पे I have been lived नहीं, इसको लिखना चाहिए था लिविंग, यानी कौन सा पार्ट आंसर होगा, सी। देखिए परफेक्ट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट आएगा, हैव आएगा, हैज आएगा, पास्ट हुआ तो हैड आएगा, साथ में बिन लग जाएगा, उसके साथ आप एम बी फोर का यूज करोगे और प्लस ऑब्जेक्ट का यूज करोगे। तो ये स्ट्रक्चर होता है, यानी इसमें आपको एम बी फोर का इस्तेमाल करना चाहिए था और तब जाके आपका स्टेटमेंट जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा, है ना। ओके, Next question number 12, okay, the company's profits have grown significantly. आहा हा, स्पेलिंग मिस्टेक, सिग्निफिकेंटली लिखा गया जबकि इस तरह का कोई वर्ड नहीं होता। बहुत महत्वपूर्ण और बहुत बड़े रूप में वो बढ़ा या उभरा, तो ये बताने के लिए सिग्निफिकली नहीं, वर्ड जो हमारा होता है वो होता है सिग्निफिकेंटली। ये वर्ड होता तो हमारा सही होता, यानी कि स्टेटमेंट रॉन्ग है, स्पेलिंग मिस्टेक है। क्वेश्चन नंबर 13 में आइए, ठीक है। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चंस कुछ तो ऐसे होते हैं जो सच में एग्जाम में पूछे गए थे, और बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चन हुए जो लोगों ने क्या किया, अपने हिसाब से मैनिपुलेट भी किया। वो सीखने के लिए सफिशिएंट नहीं होता, पर्याप्त नहीं होता, बस ये दिखाने के लिए और ये बताने के लिए कि देखो हम लोग भी क्वेश्चन बना सकते हैं और नया क्वेश्चन दे रहे हैं आप लोगों को। तो कंटेंट टीम जो होती है वो कई बार इस तरह की गलतियाँ जो है वो करती है, है ना। इसलिए कहा जाता है कि पहले आप जो सच में जो ओरिजिनल प्रीवियस ईयर है उसे आप बनाएँ, एकदम जो आपका ऑथेंटिक हो और जेन्युइन हो, तो पहले उसको सॉल्व करें और तब आप मॉडल सेट्स की तरफ जाएँ। उससे क्या होता है कि आपको ये एग्जैक्टली पता चलता है कि एग्जामिनेशन का ट्रेंड क्या है, उसके क्वेश्चन पूछने का लेवल क्या होता है, इस बात की आप में समझ बैठती है, और तब आप जिस मॉडल सेट्स का सिलेक्शन करेंगे उसमें क्या होगा, दम होगा। नहीं तो आप कुछ भी मार्केट से खरीद लेंगे और फिर वो आपके लिए सफिशिएंट यानी कि पर्याप्त नहीं होगा। चलिए, the children are playing outside since morning, है ना, यहां पे आपने यूज किया किस का, सिंस का। और अभी मैंने कहा था कि सिंस और फॉर का यूज जब करते हैं तो टेंस लेते हैं हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस, राइट। तो आप अगर देखेंगे तो इस क्वेश्चन में आर प्लेइंग का यूज नहीं बल्कि होना चाहिए था हैव बिन प्लेइंग का यूज होना चाहिए था, यानी पार्ट नंबर बी हमारा क्या है, आंसर है। ओके, चलिए उसके बाद अगर देखिए 14 नंबर क्वेश्चन लिखा the girl was sitting on the top of the roof, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, इसका आंसर होगा ई, यानी कि नो मिस्टेक होगा। देखिए इसमें क्या हुआ, क्वेश्चन में 5 पार्ट कर दिए गए हैं, ये जानबूझ के मैंने खास कारण से किया है ताकि आपके अंदर ये अंडरस्टैंडिंग बैठ सके, ये सोच, ये विचारधारा बैठ सके कि अलग-अलग टाइप से जो है वो स्क्रॉलिंग करी जा सकती है, अलग-अलग टाइप से। ये कोई जरूरी नहीं कि पहले पार्ट आ जाएगा और उसके बाद पार्ट का नाम लिखा रहेगा। तो आप, आप में जो है वो डायरेक्शन को देखने और समझने का पेशेंस हो, इसलिए मैंने ये छोटा सा चेंज कर दिया। चलिए इसके बाद देखिए she prefers coffee than tea. देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, अगर किसी सेंटेंस में सीनियर जूनियर, देखिए एक बात बताने वाला हूं, हो सकता है ये जब मैं लिख रहा हूं तो आपको लगेगा कि ये तो मैं जानता ही हूं, लेकिन अगली जो बात इससे जुड़ी हुई मैं बताऊंगा वो निश्चित तौर पे शायद आपको पता नहीं होगी या तो आपने उसकी प्रैक्टिस नहीं करी होगी, और अगर आपने की है तो भी मैं बता दूं कि बहुत ज्यादातर ऐसे बच्चे होते हैं जिनको ये बात पता नहीं होती है, ठीक है। ये then और टू वाला मामला सबको पता होता है, सीनियर जूनियर, या फिर आपके पास वर्ड है प्रायर, या फिर वर्ड है प्रेफर, ठीक है, या फिर वर्ड है inferior, superior, minor, major, right, interior, exterior, okay, etcetera. इस तरह के जितने भी वर्ड्स आप देख रहे हैं, आप इनके बाद then का यूज नहीं कर सकते, आप जब भी यूज करेंगे टू का। तो यहां प्रेफर है और यहां पे then है, तो ये रॉन्ग है, इसके जगह पे टू चलेगा, पार्ट नंबर सी आंसर है। लेकिन कहानी यहां तक नहीं है, कहानी इसके आगे चलती है। और वो क्या है? वो ये है कि आप इनके पहले न मोर लगा सकते हो और ना ही मोस्ट लगा सकते हो। अगर लगाया तो स्टेटमेंट राइट नहीं, रॉन्ग होगा। और ये कॉन्सेप्ट बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आप कहीं लिख रहे हैं मोर सीनियर, मोस्ट सीनियर, तो आप ऐसा लिखना जो है वो स्टेटमेंट को क्या कर जाता है, रॉन्ग कर जाता है, ठीक है। क्योंकि तुलना जब भी करोगे तो ऑब्वियस है कि जब आप सीनियर बोल ही रहे हो तो वो उससे ज्यादा ही होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद जो अगला हमारा क्वेश्चन है उसके ऊपर जरा ध्यान दे। यह है question number 16। The team has been practising hardly. देखिए प्रैक्टिसिंग हार्डली, आप एक बात समझिए, एक होता है हार्ड, इसका मतलब होता है कड़ी मेहनत करना, और एक होता है हार्डली जिसका मतलब होता है मुश्किल से, या फिर आप ये कह ले कि शायद ही, ठीक है। तो इसको क्या करना है, प्रैक्टिस करना, और कैसा, कड़ी प्रैक्टिस करनी है। तो इसके लिए हार्डली नहीं, आप यूज करेंगे हार्ड का। यह फंडा तो बड़ा सिंपल होता है, यानी कि सीधी सी बात है कि पार्ट नंबर सी हमारा क्या है, रॉन्ग है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 17, यह भी बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। इसके पहले ही मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट जब मैंने पूरा का पूरा बोर्ड जो है वो कलर कर दिया था और मैंने लिखा था कि each of, either of, neither of जैसे जितने भी वर्ड्स होते हैं इनके साथ आप जो नाउन यूज करते हैं वो प्लूरल यूज करते हैं, और वर्ब का झमेला बड़ा अलग अलग है। लेकिन अगर वो टेबल आप अपने अपने दिमाग में रख लिया ना तो समझ लो कि आपका आधे से ज्यादा ग्रामर का काम हो गया। आप ये समझ लीजिए, इतना इंपॉर्टेंट है वो। अब यहां पे ये लिख रहा है कि ही is one of. अब देखिए जिनको वो टेबल पता है एक सेकंड में क्वेश्चन हिट कर देंगे। वन ऑफ का यूज हुआ और इसके बाद आपने नाउन रख लिया सिंगुलर, जबकि वन ऑफ के बाद जो नाउन होता है वो होना कैसा चाहिए, प्लूरल। यानी ये रॉन्ग है, आपको स्टूडेंट के प्लेस पे यूज करना चाहिए स्टूडेंट्स का, यानी कि पार्ट नंबर सी जो है वो हमारा क्या हुआ, आंसर हुआ। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ चलते हैं। I am not agree. देखिए दो वर्ड है, एक अग्री है, अग्री के साथ आप विद भी लगा सकते हैं, अग्री के साथ आप टू भी लगा सकते हैं। विद तब लगाते हैं जब समवन किसी पर्सन की बात करते हैं, और आप टू का यूज तब करते हैं जब आप समथिंग की बात करते हैं, यानी किसी चीज की बात करते हैं। तो यहां पे ये जो अग्री हो रहा है ये किसी पर्सन के साथ नहीं बल्कि उस पर्सन के डिसीजन के साथ हो रहा है, यानी समवन नहीं है बल्कि वो समथिंग है, इसलिए विद नहीं टू का यूज होगा। पार्ट नंबर सी आपका आंसर हो गया। अब ये, ये कॉन्सेप्ट एकदम दिमाग में रखिएगा, ठीक है। चलिए उसी तरीके से अगर देखा जाए तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट जो हमारा क्वेश्चन है, ये भी देखिए कुछ सिखा के जरूर जाएगा। The train was arrived at the station late, ठीक है।
क्या लिखा? The train was arrived, was arrived नहीं, द ट्रेन हैज अराइव्ड, यानी पार्ट नंबर बी आंसर होना चाहिए। ट्रेन आ चुकी है, आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं, तो आ चुकी है तो इसके लिए वॉज नहीं यूज होता है हैज का। ये आप सीधे सीधे समझो तो ट्रांसलेशन मिस्टेक है, और कुछ चीजें ऐसी भी होती है जिनको आप आमतौर पे बोलते टाइम में आपके दिमाग में ये चीजें रहती हैं, ठीक है। चलिए, तो अब इसके बाद अगर आप लास्ट क्वेश्चन आज का देखें तो आपको यह समझ में आएगा कि यह कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। The book which I borrowed from the library was very interesting, ठीक है। देखिए इसमें क्या चेक करना है, ये जो बुक जो कि आप लाइब्रेरी से लेके आए हैं वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग, अच्छा लेके आए थे वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग थी। ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। यहां एक चीज भले आप ये सीख सकते थे कि वेरी के साथ जो भी वर्ब होगा उसमें आईएनजी लग जाएगा और मच के साथ जो भी वर्ब होगा उसमें हमेशा क्या लग जाएगा, ईडी। और ऐसा है भी, देखिए वेरी के साथ जो वर्ब है इसमें आईएनजी लगा है और ये काम करने लग जाता है एडजेक्टिव का, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। यानी आंसर इसका क्या होगा, ई, यानी कि नो एरर। ओके, तो ये थे आज के वो जरूरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनका ख्याल रखना जो है वो बहुत ही जरूरी है, ठीक है। आप ये समझो कि आज की क्लास से आपने वो सारे कॉन्सेप्ट्स फिर से रिटेन कर लिए होंगे जो कि कभी-कभी आप भूल जाते हैं। एक तो ये बात है। दूसरी बात कि आप इस तरीके से जब प्रैक्टिस करते हैं सारे कॉन्सेप्ट्स खुलने शुरू हो जाते हैं, ओपन शुरू हो जा, ओपन होने शुरू हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि आपका उस कॉन्सेप्ट या उस क्वेश्चन के प्रति जो इंटरेस्ट है वो भी बढ़ता है। तो ये SSC Aspirants Live channel जो है ये आपको इसी तरह की क्लासरूम, सिंसियर क्लासरूम प्रोग्राम आपके यूट्यूब चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट देता रहेगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है वो इससे कितना बेनिफिट उठाते हैं। लेकिन जाहिर सी बात है कि इन वीडियोस को बनाने के लिए हम लोग तो मेहनत करते हैं, इन क्लासेस को देने के लिए हम लोग मेहनत करते हैं। और अगर आपको ये लगता है कि ये एक अच्छी सी प्रैक्टिस रही, ये एक अच्छा क्लासरूम प्रोग्राम है, तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और इस वीडियो को शेयर करके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा के। अगर आपको कुछ और भी प्रॉब्लम रही इस वीडियो में तो आप, या अगर आपको कुछ अच्छा लगता है इस वीडियो में क्लास में, तो आप हमें कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। Thank you so much.